हाई एवरिवन दिस इस तारा मलोत्रा टारू काड रीडर नियुमेरलोजिस लाइफ कोच एंड अहीलर जैसे कि हम जानते हमारे नाम का जो पहला एल्फबेट होता है वो हमारी परस्नालिटी हमारे कैरेक्टर इंटेलिजेंस और लाइफ के बारे में बहुत कुछ बताता है इसका मतलब हुआ कि और आपका अक्षर नमबर पांच बराता है वो जो बहुत ही जाधा टॉक e tip होते हैं घ्रूप्स में इनको काम करना ज्ञा अच्छा लगता है और यह मिडिएटर मतलब वह निग की लड़ाई हो रही है तो उसको solve करने में यह सक्षम रहते हैं, जो E alphabet है, यह आपको positive thoughts, positivity देता है, साथ ही साथ आपका ध्यान हमेशा नई-ई-ई चीजें करने में लगा रहता है जैसे routine के काम होते हैं 9 to 5 की job, या एक monotonous life, पांच जो अक्षर है, जो पांचवा अक्षर E है, यह आपको routine life से थोड़ा सा दूर रखता है, आपको उसमें मजा नहीं आता E अक्षर वाले लोग हमेशा नई चीजें अपनी life में experiment भी करना चाहते हैं और creative भी बहुत जादा होते हैं intelligent होते हैं physical stamina भी इनके अंदर होता है but physical stamina होने कि बावजूद यह बहुत जादा physical activity करने में interested नहीं होते हैं, यह बातें करने में जादा interested होते हैं, थोड़े talkative होते हैं, kind होते हैं दूसरों की help करते हैं और साथ ही साथ यह कुछ काम हमेशा दूसरों से हट के करना चाते हैं, तो बहुत बड़े-बड़े यह plans बनाते हैं, उन plans पे काम भी करने की कोशिश करते हैं और उसमें यह success भी पाते हैं यह लोग जो इनके मन के अंदर होता है, वो बोलने से कभी भी hesitate नहीं करते हैं और साथ ही साथ जो इनकी में एक trait होती है वो होती है, adaptability and change, change इनको अपनी life में बहुत पसंद होता है नई-नई चीजें करना है, नई-नई चीजों पे experiment करना में इनको बहुत ही मज़ा आता है, और साथ ही यह उसके साथ बहुत अच्छे से adapt भी कर लेते हैं यह था इक्षर वालों का analysis, अगर आप अपने नाम के बारे में या अपने बारे में जानना चाहते हैं या डीटेज consultation देना चाहते हैं या फिर आप मेरी वेबसाइट पे भी जा सकते हैं डीटेल्स के लिए www.taramalhotra.com Thank you, stay blessed